हेलो नीट एस्पिरेंट्स, अगर आप लोगों ने अपना रिवीजन प्लान कर लिया है neet 2023 के लिए तो लास्ट सिक्स इयर्स 2017 से 2022 तक के पेपर्स का एनालिसिस मैंने जो किया उसमें जिस चैप्टर से जिस यूनिट से जितने क्वेश्चंस पूछे गए उसके बेसिस पर मैंने आपके सभी बायोलॉजी की जो टेन यूनिट्स हैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ एनसीईआरटी में मिलाकर उन्हें तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया है। तो आप अपने रिवीजन में क्या करेंगे, जिनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई है जिन यूनिट्स को, उन्हें बार बार मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करेंगे। एटलीस्ट हर 10-15 दिन में एक बार उन यूनिट्स को, उन चैप्टर्स को ज़रूर से देखना होगा, ठीक है। तो कौन से हैं वो चैप्टर्स बच्चों? सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस लास्ट कुछ ईयर्स में नीट्स में जो पूछे गए हैं वो पूछे गए हैं आपके तीन यूनिट से, जिनमें है ecology, genetics and human physiology, जिसमें से ह्यूमन फिजियो पे तो आपकी अच्छी खासी कमांड होगी ही, जेनेटिक्स भी आप लोगों ने अच्छे से प्रिपेयर किया होगा। इकोलॉजी ज़रूर बच्चों का एक वीक पॉइंट रहता है क्योंकि सबसे लास्ट में पढ़ते हैं, बट इकोलॉजी को बार बार एनसीईआरटी से रिवाइज करिए क्योंकि लगभग 12 से 13 क्वेश्चन बच्चों इन तीनों यूनिट से इंडिविजुअली पूछे जाते हैं, तो लगभग ये तीनों आपके 50 मार्क्स का स्कोर रखती हैं, ठीक है। देन आपकी बाकी की इलेवेंथ की जो चारों यूनिट्स हैं ह्यूमन फिजियो के अलावा, that is diversity, structural organisation जिसमें कि morphology, anatomy and animal tissues आ जाता है इंक्लूडिंग कॉकरोच, ठीक है, सेल बायोलॉजी और प्लांट फिजियोलॉजी, इन चारों को भी लगभग मॉडरेटली इंपॉर्टेंट यूनिट में ही आप रखें क्योंकि इनसे भी लगभग हर साल 9 से 10 क्वेश्चंस फ्रॉम ईच यूनिट पूछे गए हैं, यानी 40-40 मार्क्स का वेटेज ये भी रखती हैं, ठीक है। और ट्वेल्थ में बायोटेक्नोलॉजी एंड रिप्रोडक्शन में बायोटेक के तो दोनों ही चैप्टर्स इंपॉर्टेंट हैं बच्चों। रिप्रोडक्शन में ह्यूमन रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ में से कंपैरेटिवली ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट से दो तीन क्वेश्चंस ही हैं, ठीक है। तो इन यूनिट्स को भी आप ध्यान से पढ़ें, रिवाइज करें। सबसे कम जिनसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो है unit biology in human welfare, जिसमें कि तीन चैप्टर्स हैं। ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज तो फिर भी आपने प्रिपेयर कर लिया होगा, but plant breeding and animal breeding जो चैप्टर है, स्ट्रेटजीज जो चैप्टर है, वो बच्चों को जनरली नहीं याद होता है, तो उसमें आप बिल्कुल टाइम वेस्ट ना करें। सिर्फ एक मुश्किल से एक क्वेश्चन हर साल इस चैप्टर से पूछा जाता है। और माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर को भी टेबुलर फॉर्म में ही दो उसके जो एग्जाम्पल्स हैं उन्हें देखें, क्योंकि उससे भी एक या दो क्वेश्चन मुश्किल से आता है। तो इस यूनिट को आप सबसे आ, कम इंपॉर्टेंस दे सकते हैं। बाकी सबसे ज़्यादा genetics, ecology and human physiology ये सबसे लीस्ट, और बाकी जो आपकी यूनिट्स बची वो मॉडरेटली इंपॉर्टेंट है। इसी का एक डिटेल्ड एनालिसिस भी बच्चों मैंने अपलोड किया है चैनल पर, जिसमें 2017 से 2022 के बीच में हर चैप्टर से इंडिविजुअली कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसको डिटेल में समझाया है। प्लस ये भी बताया है कि आपको किस चैप्टर को क्या ध्यान में रखते हुए रिवाइज करना है, किसे एनसीईआरटी से रिवाइज करना है, किसके लिए शॉर्ट नोट्स बनाए होने चाहिए। तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वो भी आप ज़रूर देखें, जिससे आपको आपके रिवीजन में हेल्प मिले। तो इस अकॉर्डिंग अपने रिवीजन में चीज़ों को प्लान आउट करें, रिवाइज करें, जिससे नीट में आप अपनी मनचाही रैंक अचीव कर सकें और आप अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में एडमिशन ले सकें। Okay, best of luck.